अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए April 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अप्रैल मंथ में आपके Partner की आपके लिए इस Relationship के लिए क्या एनर्जीज रहेंगी, finally you know April month में क्या हो रहा है, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अप्रैल मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं April 2024 की Love Tarot Reading. चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि April 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं जस्टिस, रिवर्स एंड ड्रामा। और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या अप्रैल स्टार्टिंग में आपको ऐसी फीलिंग हो रही है कि जो भी आप दोनों के बीच में हो रहा है वो फेयर नहीं है। कुछ के लिए हो सकता है कि Partner के लिए आपको ऐसी फीलिंग आ रही है, यानी कि आपके Partner के लिए ये फेयर नहीं है। कुछ के लिए हो सकता है आप खुद के लिए ऐसा महसूस कर रहे हैं। किसी भी तरीके का इनजस्टिस, किसी भी तरीके की, फिर से मैं कहूँगी, एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि ये हम डिज़र्व नहीं करते थे, ये हमारे साथ ठीक नहीं हुआ, इस Relationship के साथ ठीक नहीं हुआ, Partner के साथ ठीक नहीं हुआ। अब देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन इसी वजह से थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को एनालाइज करना चाह रहे हैं। हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेना चाह रहे थे, नहीं ले पाए और कहीं इसी को लेकर आप थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं। डीपर लेवल के लिए ड्रामा का कार्ड कहता है किसी भी तरीके का ड्रामा आप दोनों के बीच में रहा होगा। अब कुछ के लिए हो सकता है कि Pisces आपकी तरफ से रहा, जहाँ पे आपने चीज़ों को काफ़ी फ्लेयर अप किया। कुछ के लिए हो सकता है Partner की तरफ से रहा। ये ड्रामा पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। नेगेटिव का मतलब कि इसकी ज़रूरत नहीं थी, बिना बात के चीज़ें फ्लेयर अप हुई, बहुत ज़्यादा बढ़ी। कुछ के लिए हो सकता है कि ये बहुत रिक्वायर्ड था। जो भी रीज़न रहा हो, टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि मिड अप्रैल में थोड़ा सा प्रेशर, थोड़ा सा बर्डन आप महसूस कर सकते हैं। देखिए Pisces बहुत ग्रेट कार्ड्स नहीं हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ बहुत गलत हो रहा है। ये मंथली रीडिंग है, मंथली रीडिंग में बहुत बड़ी-बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। छोटी-छोटी चीज़ें जब हमें बॉदर करती हैं, और ये ज़िंदगी है, ये तो you know part and parcel of life है।
उसी को ही ये कार्ड्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं, डिपिक्ट कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे टेन ऑफ वंस का कार्ड फिर से मैं कहूँगी एक प्रेशर, एक बर्डन की बात करता है। अगेन रीज़न सब Pisces के लिए डिफर करेगा, लेकिन टेन ऑफ वंस का कार्ड कहता है कि शायद आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ले ली, बहुत सारी चीज़ें अपने ऊपर ले ली, आप Partner को ना नहीं कह पा रहे हैं और कहीं इन द प्रोसेस आप थोड़े से परेशान हो रहे हैं। डीपर लेवल के लिए मोटिवेटिंग का कार्ड कहता है या तो आप खुद को मोटिवेट कर रहे हैं, नहीं आप कर सकते हैं और आपके अंदर वो स्टेमिना है, आपके अंदर वो हिम्मत है। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने Partner को मोटिवेट कर रहे हैं। जो भी हो, यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी Pisces, जितना आप कन्वीनियंटली, कंफर्टेबली कर सकते हैं प्लीज़ उतना ही करें, क्योंकि कभी-कभी ना हम ओवर इमोशनल होते हैं, सेंटिमेंटल होते हैं, या फिर बहुत Partner के लिए लव महसूस कर रहे होते हैं, बहुत सारी चीज़ों को हम हाँ कह देते हैं जो कि शायद you know हमारे लिए इतना आसान नहीं होता है। वो बहुत ही छोटी-छोटी बातें भी हो सकती हैं, उस टाइम नहीं एहसास होता, लेकिन आगे चल के फिर यही एक रीज़न होता है Partner के साथ अनबन होने का, इश्यूज और प्रॉब्लम्स Relationship में होने का। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि learn to say no gracefully और बहुत सारी चीज़ें अपने ऊपर ना लें, क्योंकि देखिए आप अपने ऊपर बहुत सारी चीज़ें ले रहे हैं और फिर खुद ही को ही मोटिवेट भी कर रहे हैं, नहीं हम कर सकते हैं, हम कर लेंगे। और कुछ के लिए जैसे कि मैंने अभी बताया Partner को भी हो सकता है मोटिवेट कर रहे हों। एंड एंड अप्रैल के लिए क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं और कहीं एक डिटैच्ड अटैचमेंट Partner को लेकर या फिर इस Relationship को लेकर रखते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल हैं जो बहुत लॉजिकल हैं, बहुत माइंड से चलती हैं, वो आपको इन्फ्लुएंस कर रही हैं या फिर वो आपको एडवाइस दे रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है Pisces ये आप ही की एनर्जीज हैं जहाँ पे आपको ऐसा लग सकता है बस अब बहुत हो गया, अब फाइनली you know आपको स्टैंड लेने की ज़रूरत है और बहुत ही you know straight forward होके कम्युनिकेशन करने की ज़रूरत है, चीज़ों को बोलने की ज़रूरत है और जो भी एक्सेस है उसको कट ऑफ करने की ज़रूरत है। और बहुत ही फिर से मैं कहूँगी क्लैरिटी के साथ हर चीज़ को आप डील करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए ट्राई अगेन का कार्ड कहता है जो भी इश्यूज मसले आप दोनों के बीच में अगर रह रहे हैं और पीछे अगर आपने गिव अप किया, हिम्मत हारी, तो कहीं एंड अप्रैल में आप फिर से उसके लिए ट्राई करना चाह रहे हैं, लेकिन बहुत ही लॉजिकली, बहुत ही माइंड से। अब देखिए ये ट्राई करने वाली एनर्जीज भी सब Pisces के लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए हो सकता है पीछे आपको ऐसा लग रहा था कि भाई Partner के अलावा तो बस आप कुछ सोच भी नहीं सकते हैं, तो हो सकता है इसी चीज़ के लिए आप खुद को मोटिवेट कर रहे हैं कि नहीं आप इंडिपेंडेंटली चीज़ों को कर सकते हैं और कहीं इसी के लिए आप अगेन ट्राई कर रहे हैं और इसी को कहीं लाइफ में अप्लाई करना चाह रहे हैं। और ये जो एक चीज़ मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सब Pisces के लिए different situation, different circumstances, different you know reasons होंगे। इन्हीं एक क्लैरिटी वाली एनर्जीज के लिए, फिर से चीज़ों को ट्राई करने के लिए। और अब देखते हैं Pisces की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए सबसे पहला कार्ड है थ्री ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। या तो कुछ टाइम से अप्रैल स्टार्टिंग में आपके Partner बहुत ज़्यादा अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे फोकस कर रहे हैं, उनके लिए मनी, करियर, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें इंपॉर्टेंट रह रही हैं, कैसे उनको बेटर करें अगेन उन पे फोकस कर रहे हैं। कुछ Pisces और उनके कुछ Pisces के Partner के लिए हो सकता है कि वो you know और लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं और लोगों से बातचीत कर रहे हैं और यहाँ पे देखिए फ़न, मज़ा, मस्ती रीज़न उनका और लोगों से कनेक्ट करने का नहीं रहता हुआ दिख रहा है। बहुत ही रियलिस्टिक, बहुत ही प्रैक्टिकल रीज़न की वजह से वो डिफरेंट डिफरेंट लोगों से या फिर एक से ज़्यादा लोगों से या आपके अलावा कनेक्ट कर रहे हैं। इक्का दुक्का के लिए हो सकता है कि कोई तीसरा है। अब देखिए यहाँ पे रोमांटिक एंगल भी हो सकता है, यहाँ पे सिंपली प्रोफेशनल एंगल भी हो सकता है, उनका कोई फैमिली मेंबर भी हो सकता है जिसको वो ज़्यादा अटेंशन दे रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है गाइडेंस, काउंसलिंग, एडवाइस किसी से ले रहे हैं Relationship से रिलेटेड या फिर पर्सनल लाइफ से रिलेटेड किसी चीज़ को लेकर। एंड जिससे भी वो गाइडेंस एडवाइस ले रहे हैं या फिर ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं वो काफ़ी उनको इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। यहाँ पे putting thoughts in my mind का कार्ड कहता है लिटरली वो उनके दिमाग में थॉट्स डाल रहे हैं जिनके साथ भी आपके अलावा वो ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं। अब ये प्रोफेशनल फ्रंट में से भी कोई हो सकता है, पर्सनल फ्रंट में से भी कोई हो सकता है। अगर गाइडेंस एडवाइस ले रहे हैं तो वो तो you know हो ही सकता है। और कहीं देखिए इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज मिड अप्रैल में कंफ्यूज का कार्ड कहता है कि काफ़ी चीज़ों को लेकर कंफ्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। किंग ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो उनका एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट काफ़ी लो रह रहा है या फिर ओवर एंथुजियास्टिक, ओवर एक्साइटेड होते हुए दिख रहे हैं। एंड एंड अप्रैल के लिए dreams and queen of cups के कार्ड्स कहते हैं कि काफ़ी चीज़ों को लेकर इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं, मूड स्विंग्स उनके होते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए देखिए ड्रीम्स का कार्ड कहता है कि शायद उन्होंने कोई ख्वाब देखा और उससे रिलेटेड चीज़ें उस डायरेक्शन में नहीं जा रही हैं, इसलिए मायूस हो रहे हैं, या फिर अपने ख्वाबों को लेकर, अपने सपनों को लेकर। अब देखिए यहाँ पे पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड भी उनका कोई सपना हो सकता है, प्रोफेशनल फ्रंट से भी रिलेटेड हो सकता है, लेकिन यहाँ पर हम Relationship के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं तो काफ़ी सारे Pisces के Partner के लिए हो सकता है Relationship से रिलेटेड जो उन्होंने सपना देखा उसको लेकर बहुत इमोशनल हो रहे हैं, अटैच हो रहे हैं, उनके मूड स्विंग्स हो रहे हैं, थोड़ा सा एट टाइम्स हो सकता है बहुत खुश हो रहे हैं, थोड़ा सा एट टाइम्स हो सकता है मायूस हो रहे हैं। और अब देखते हैं कि अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है।
अप्रैल स्टार्टिंग के लिए यहाँ पर थ्री ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ का इंतज़ार आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कर रहे हैं, या फिर हो सकता है कि लॉन्ग टर्म प्लानिंग करना चाह रहे हैं, फ्यूचर पे ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। अब रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन डीपर लेवल के लिए ब्लॉक ड्यू का कार्ड कहता है या तो आपने किसी भी तरीके से उनको ब्लॉक किया या उनकी ऐसी एनर्जीज हैं जहाँ पे उन्होंने आपको ब्लॉक किया। अब देखिए, ब्लॉक ड्यू का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि सोशल मीडिया पे एक दूसरे को ब्लॉक कर दिया। कुछ के लिए हो सकता है सोशल मीडिया पे आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने दूसरे जन को ब्लॉक किया। कुछ के लिए हो सकता है कि फिजिकल लेवल पे बातचीत हो रही है लेकिन मेंटल इमोशनल लेवल पे ब्लॉक किया। कुछ के लिए हो सकता है मेंटल इमोशनल लेवल पे कनेक्टेड है लेकिन फिजिकल लेवल पे ब्लॉक किया। मैंने सिर्फ फिजिकल लेवल पे ब्लॉक किया मतलब उतनी बातचीत नहीं कर रहे हैं, उतना इंटरैक्ट नहीं कर रहे हैं, उतना ज़्यादा चीज़ों को लेकर डिस्कस नहीं कर रहे हैं। और देखिए कहीं मिड अप्रैल के लिए द मैजिशियन रिवर्स का कार्ड कहता है कि बहुत एक मैनिपुलेटिव सी एनर्जीज इस Relationship में रह रही हैं। हो सकता है कि आप दोनों, आप दोनों में से कोई एक, या फिर जैसे हमने आपके Partner के लिए देखा और आपके लिए भी क्वीन ऑफ सोर्ड्स में देखा कि कोई फीमेल हो सकती हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हैं ही हैं, ये जनरल रीडिंग है, हम नहीं बहुत एसर्टिवली कह सकते हैं हाँ ऐसा ही है, पॉसिबल ही नहीं है ना, क्योंकि इतने सारे लोगों की लव लाइफ सेम नहीं हो सकती है, एनर्जी सेम हो सकती हैं। तो अ, कोई तीसरा हो सकता है जो इन्फ्लुएंस कर रहा है, थोड़ा सा चीज़ों को मैनिपुलेट कर रहा है, थोड़ा सा बहुत क्लेवरली या कनिंगली आप दोनों में से किसी एक को मैनिपुलेट कर रहा है, या फिर आप दोनों में से किसी एक की ऐसी एनर्जीज हैं जहाँ पे मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, या सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं जहाँ पे आप दोनों में से किसी एक को लग रहा है या आप दोनों को लग रहा है कि भाई सादगी से काम नहीं चलेगा, थोड़ा तो कनिंगली या स्मार्टली चीज़ों को डील करना पड़ेगा। और जो भी सरफेस लेवल के लिए हो रहा हो, डीपर लेवल के लिए बोथ स्टिल इन लव का कार्ड कहता है कि जो भी इश्यूज आप दोनों के बीच में हो रहे हैं, जो भी मसले हो रहे हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, डीपर लेवल के लिए आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए बहुत प्यार है। कभी-कभी हम इस चीज़ को लेकर अवेयर होते हैं, हम कॉन्शियसली इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं, कई बार नहीं एक्सेप्ट करते हैं, बट यहाँ पे देखिए कार्ड कहता है कि दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए प्यार है, मोहब्बत है। एंड एंड अप्रैल के लिए hush hush and the hangman के कार्ड्स कहते हैं कि स्टक महसूस कर रहे हैं। आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है या आप दोनों की एनर्जीज हो सकती हैं जैसे अटक गए हैं, बहुत कुछ करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। हो सकता है डिफरेंट नज़रिए से, डिफरेंट परसेप्शन से चीज़ों को देख रहे हैं, देखना चाह रहे हैं।
एंड कुछ के लिए हो सकता है विलिंगली कॉम्प्रोमाइजेज एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं। और हश हश का कार्ड कहता है कि आप दोनों का हो सकता है जॉइंट ये एक डिसीजन है, जॉइंट आप दोनों ने डिसाइड किया है कि भाई कुछ चीज़ें जो आप दोनों के बीच में चल रही हैं आप किसी भी और से नहीं शेयर करेंगे, कुछ चीज़ों को सीक्रेट रखेंगे, कुछ चीज़ों को फिर से मैं कहूँगी किसी से भी नहीं बात करेंगे, या फिर आप दोनों में से कोई एक इंसान जो भी कॉम्प्रोमाइज़ेस कर रहे हैं, एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं, उसको लेकर इतने एक्सप्रेसिव नहीं हो रहे हैं, बता नहीं रहे हैं। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए अप्रैल 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है ज़रूर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे बताएं।